सुरेंद्र जी सुना आपने यहाँ पर जारकन की जनता गुस्सा है इस बात से की बोल दिया गया है कि कटोरा पकड़ा दिया सी करोड लोगों को वो कह रहे हैं आप सबको विखारी समझते हैं क्या जिन लोगों को राशन मिल रहा है क्या कहेंगे इस पर हम नहीं समझते हैं इनको तो नरेंद्र मोदी जी समझ रहे हैं जिस दिन इनको यह समझ में आएगी नरेंद्र मोदी जी को एक वोट पाना मुश्किल हो जाएगा गौरो आप हमको एक बात बताईए कॉंग्रेस ने तो रोजगार दिया था मनरेगा दिया था जिसको जितना क चाहिए दिया था ताकि आप आनाज खरीद करके खा सके और इन लोगों ने 15 लोगों को तो 22 लोगों को 15 लाख करोड रुपया माफ कर दिया और बाकी 70 से 80 करोड लोगों को 5 किलो आनाज दे दिया आप सोचिए अपने दोस्तों को 15 लाख करोड रुपया 22 लोगों को 15 लाख क करोड रुपया दिये हैं अडानी अंबानी बाकि सारे लोगों को करजा माफ करके और 80 करोड लोगों क्या दे रहें 5 किलो राशन जिस दिन जनता को यह 70 करोड और 80 करोड जनता को समझ में आएगी अपने आप सारा खेल बदल जाएगा गोरो भाई आप इस चीज को देखिए सवाल यह है कि अगर योजना इतनी खराब है तो फिर आप लोगों ने बीच चुनाओ 10 करोड राशन का वादा क्यों किया यह सवाल है गोरो भाई आप से सवाल की उम्मीद नहीं थी हमें चुकि आप तो पढ़ने लिखने वाले लोग हैं आपको तो मालूम है कि भारत की सरकार जब कॉंग्रेस के आधीन थी तो उन्होंने राइट टू फूड लाएग जिम्मेवारी है अगर रतन टाटा भी अगर रतन फूड के अंतरगत जो आनाज मांगेगा उसको आनाज मिलेगा लेकिन हमारा लक्स फराब आपकी जम्मेवारी यह कैसे नहीं मैं फिर से कह रहा हूं मेरी बात समझेए मैं यह कह रहा हूं यह डिमांड आधारित होनी चाहिए हमें लोगों के हाथ में यह आनाज नहीं काम देना है और आनाज जो मांगे उसको देना चाहिए गौरों मांगे चाहिए सोरिंद राजपूत मांगे जिसको आनाज को उनके हिस्से के 15 लाग करोड आप अडानी के माफ कर देना चाहते हैं, उसकी कॉल फिर्ड से C ग्रेड का कोईला लाया है वो और उसका उसने 3000 करोड रुपे का मुनाफ़ा कमाया है 2014-15 में, उस पर कोई बात नहीं होगी, पूरे जार खंड को लूट लिया इस अडानी ने, व बोलेंगे, बोले, बोलिए, बोले अब या, चामा प्रार्तियु में थोड़ा बिलंब हो गया, ये चुनाओ, भारत के भविस्ष्य का चुनाओ है, ये चुनाओ, भारत की दिशा और दसा तैय करने की चुनाओ है, ये चुनाओ, मा भारती के भविस्ष्य का चुनाओ है, ये चुनाओ भारत ही भारत और अखंड भारत के भविस्त का चुनाओ है आप सारे लोगों से मैं बिनम्र निवेदन करना चाहता हूँ छोटी छोटी जुमलों में नफा से कौन दे रहा है जुमला कॉंग्रेस की सरकार बिगत सत्तर वर्सों में जिस तरीके से वह अभी बोल रहे थे पंद्रा लाग नहीं आये मेरे खाते में अभी पूछ रहे हैं आप नहीं आये थे तब पंद्रा लाग एक मिनट पंद्रा लाग रुपए खाते में पैसे के रूप में नहीं आये हैं लेकिन ये पंद्रा लाग रुपए खाते में जनधन योजना चाहिए वही लोग है वही लोग है लोग है जो दो तरह के बेर उजगार हैं एक तो जो सरकारी नोकरी ढूंड रहे हैं दूसरा वो जिनके पास कोई टैलेंट नहीं है जो टैलेंटेड है वो बेरुजगार नहीं है